तो यह है OPPO Reno8 5G, इसको देखते ही आपको देखने को मिलेगा, stylish, cool, lightweight, काफी slim है, काफी lightweight है, matte finish में आता है, Reno glow design है, और fingerprint और scratch resistant आपको देखने को मिलेगा, तो fingerprint के निशान और scratches नहीं बनेंगे, बिल्कुल भी, single frame unibody design है, पूरा mold होता हुआ, पीछे से आपको back panel इसका देख जागा, बड़े-बड़े lenses देखने को मिलेगे, और display यहाँ पर punch hole देखने को मिलेगा, डिस्पले की भी आगे हम बात करेंगे, नीचे की side आपको देखने को मिल जागा, charging port, speakers, single speaker है, और seam tray आपको देखने को मिल जागी, और यहाँ पर आप सिर्फ 2 seam लगा सकते हो, कोई भी expansion का आपको option नहीं मिलेगा, और polycarbonate body है, back से भी, और plastic का यहाँ पर पूरा frame है, और 7.6 mm का थिकने से 179 gram का weight है, phone दिखने में और लगने में तो काफि स्लीम है, और lightweight है, और पूरा plastic frame है, left side में आपको volume buttons मिल जाएंगे, up and down करने के लिए, और आपको right side में switch on button मिलेगा, और उपर के side में आपको noise cancellation mic मिलेगा, जिससे की calling quality काफी अच्छी हो जाएगा, और जो body है वो पूरी single frame unibody design है, पूरा mold होता हो आता है, आइफोन तो दिखने में तो काफी premium है, और यहाँ पर आपको LED flash मिल जाएगी, जो कि dual tone पे है, आप देख सकते left and right side में, इन display fingerprint आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि एक AMOLED display है, और 6.43 inches का आपको यहाँ पर display देखने को मिल जाएगा, Gorilla Glass 5 का protection भी है, और यह display HDR 10 certification वाली है, तो यहाँ पर आप HDR content भी play कर सकते हो, so 6.43 inches का full HD plus AMOLED display जो कि 400 nits पर आता है, Gorilla Glass 5 का protection है, और HDR 10 certified में आपको जैसा की बता दिया है, इसका view angle colors काफी सही लग रहा है, और 90 Hz का refresh rate है, 120 Hz होता तो बेटर हो सकता था, बाट 90 Hz है और stable 90 Hz है, selfie यहाँ पर 32 MP, rear camera 50 MP, man lens, sony AMX 766, 8 MP, ultrawide 2 MP, सेंपल आपकी स्क्रीन पर है, देख सकते हैं, पोट्रेट्स वगरा काफी तकड़े आए यहाँ पर, macro lens से भी हमने फोटो लिया है, night mode भी लिया है, video quality भी लिये, यह मैं first impression दे रहा हूँ, आपको total review नहीं है, camera test इसका dedicatedly channel पर आ चुका है, और Reno 8 Pro से भी हम compare करेंगे, और यह सारे camera feature मिलते हैं आपको, especially video में तो यह काफी कमाल करता है, और especially bouquet flare portrait video, और bouquet flare portrait night में भी आपको मिलेगा, plus day में भी मिलेगा, इसका dedicated camera test आप देखोगे, तब आपको पता चलेगा कि exact इसका camera कैसा है, dual view video भी है यहाँ पर, बहुत आप दोनों camera आप एक साथ यूज़ का सकते हो, front भी और bake भी भाई काफी कमाल का है, चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर आगे, अधि थरी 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 थाइन हंड़ेट, सिक्स अनेमबेस, 3.0 गीकार्ट का उक्टाओ को प्रसेर है, 4500 एमेज बेटरी है और 80 वोट का सुपर वुक चाज़र मिलेगा आपको जब की फोन को 35 मिनिट पर 100 प्रेसंट चार्ज कर देगा, यहाँ पर आपको सारी एप्लिकेशन से जिनको आपको अनिस्टॉल करना पड़ेगा आपके डे टूड़े टास्क को सौल करने में और हैंग वगएरा लेग वगएरा को कोई इस्यू यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा, तो भाई परफोमेंस में तो मुझे नहीं लगता कि कोई इश्यू आपको देखने को मिलेगा, फस्ट इंप्रेशन में इसा कोई प्रोब्लम आपको देखने को नहीं मिला है, प्रोसेजर केपबल है, साउंड क्वालिटी की बात करें, साउंड आप सुन सकते हूं, सिंगल स्पीकर है, पर आप ऑडियो क्वालिटी इसके आप देख सकते हूं, यह पर अपना साउंड भी सुन लिया है, तो कुछ इस तरह से था है, यह ओपो रेनो एट 29,99 रुपे की प्राइजिंग है, 30 रुपे के अंदर काफी सई फोन है, 8128 है आप जाकर बाइक कर सकते हैं, और वन प्लस के नोट 22 से यह कंपीट करता है, एक हजार काई प्राइज रिफ्रेंस है लेकिन मेरे साब से ओपर की जो सर्वीस है वो काफी बेटर है, तो आप रेनो एट की तरफ जा सकते हो, यह था इसका रिव्यू मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, थेंक्यू सो मच वोचिंग, मिलता हूँ से नेक्स वीडियो में चेनल सब्सक्राइब जरू कर दिना, थेंक्यू